इस फिल्म के निर्माता है सुरेंद्र प्रसाद जो कि इस फिल्म के माध्यम से भोशपुरी फिल्म इंडस्टी में अपना कदम पहली बार रख रहे हैं इस फिल्म के निर्देशक है लाल बाबु पंडित ट्रेलर में ये साफ देखा जा सकता है कि खेसरे लाल यादफ दो अलग किरदार में नजार आ रहे हैं एक में वो बिल्कुल दिहादी है तो दूसरे में वो काफी स्टाइलिस लग रहे हैं अब ये तो फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा कि फिल्म में खेसरे लाल यादफ का डबल रोल है या फिर एक ही किरदार है जिसके दो अलग रूप हैं इस ट्रेलर में एक्शन की भरमार है खेसरे लाल यादफ को जम कर गुंडों के साथ लड़ाय करते हुए देखा जा सकता है जो कि दर्शकों को खूब पसंद आएगा और सिफ एक्शन ही नहीं बलकि इस फिल्म में काफी सारे गाने भी नजार आ रहे हैं जो कि सुनने में क काफी मसेदार है इसके अलावा ट्रेलर से ये साफ पता चलता है कि जिला चंपारन बहुत अच्छी फिल्म है और साथ ही साथ पारिवारिक फिल्म है इस फिल्म की कहानी काफी अलग है और काफी आकरशित करने वाली है जिसमें देश के आजाद होने के बात की कहानी है तो आप भी देर ना करते हुए फिल्म का ट्रेलर जरूर देखें कैसी लगी आपको ये स्टोरी शेर कीजे कमेंट बॉक्स में और भोशपरी जगत की तमाम ऐसी ताजातरेन खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल स्पाइसी भोशपरी